यहां खेत की जुताई के दौरान मिला हत्यारों का जखीरा 28 सदी के बताए जा रही है ये हत्यार क्या किसी स्तेना ने चिपाए थे या किसी डाकू के गिरहों ने देखें एन आई यू की एक्स्लिूसिव विडियो रिपॉर्ट उत्रप्रदेश में गाव में तब अचानक से हडकंप मच गया जब एक खेत में जुताई के दौरान किसानों को हत्यारों का जखीरा हासिल हुआ हत्यारों की तादाद और उनकी नकाशी देखकर गामन तो हैरान हुए ही पुलिस प्रशासन के भी होशुड़ गए क्योंकि इस अमस्त हत्यार कोई 15-20 साल पुराने नहीं बलकि 28 सदी के निकले किसान जब खेत में जुताई कर रहा था तब ही अच्वानक जमीन के अंदर हलके नसुडे किसी लोहे नुमा वस्तु से टकराए और भारी आवास हुई किसान ने जब खुदाई और जांच की तो वह हक्का बक्का रह गया इन प्राचीन हत्यारों में तलवार, खंजर, बर्ची और उस जमाने की बंदू के तक शामिल है दरस्तल ये पूरा बाग क्या घटा शाहाँ जहांपूर जिले के निगोही था नशेत्र के धकी आतिवारी गाउं में जहां बंदर पड़ी जमीन में अब घर बनाने और खेती हेतू खेत तयार करने का कादरे चल रहा था बताया गया है कि इस जमीन में कभी फलो का बाग हुा करता था फिलहाल ग्रामिन इस बंदर जमीन से मिट्टी त्यादी ले जाया करते थे समय के साथ बदला हुआ और इस जमीन को बाबुराम नामकिसान ने खरीद लिया अब बाबु राम किसान यहाँ अपने परिवार के लिए घर बना रही है साथ ही बची हो इस जमीन में खेती करने के रादे से जुताई चल रही थी इस दोरान हल के नसूडे से मिट्टी में दबे हुए हत्यार पकरा गए तब जाकर यह एतिहासि खजाना प्राप्द कोई सतकाल प्रभार से ग्रामिनों के द्वारा प्रशासन को सूचना दे गई जिसके बाद गाउं में आलाधिकारी दलबल के साथ पहुंचे और रुक्त हत्यारों को अपने कब्दे मिलिया फिलाल ग्रामिनों के लिए घटना कौतुहल का विश्या बनी हुई है और इन हत्यारों को देखने के लिए दूर दराज के ग्रामिन भी गाउं में पहुंच रही है ब्यूर रिपोर्ट न्यूज इंडिया अपडेट उत्रप्रदेश